तो अभी अगस्त के मंतली प्रेडिक्शन के बारे में अभी यहां हम बात करने वाले हैं, आपका ये चार्ट बनेगा अगर आपका कुम्ब लगन है तो कुछ इसी प्रकार की इस्तितियां आपको देखने को मिलेंगी, हालंकि मंत के मद्धे में आपके इस गोचर में कुछ बदलाव भी अवस्य हो सकते हैं, तो आपका इस प्रकार से अगर प्लेस्मेंट बनेगी तो अब इस प्लेस्मेंट का क्या प्रभाव पड़ेगा, कौन-कौन से चेंजेज आपको अगस्त महीने के अनुसार अपनी लाइफ में देखने को मिल सकते हैं, इस मंत को आप कैसे प्लान कर सकते हैं, कौन-कौन से बड़े चेंजेज हो सकते हैं आपकी लाइफ में, कैरियर को लेकर, फाइनेट को लेकर, इन सब के वारे में अभी हम जानने वाले हैं, तो सब से पहले यहाँ गोचरी इस्तितियों को देख लेते हैं, उसके बाद यहां चार्ट के इसाब से आगे बढ़ने वाले तो देखे गोचरी इस्तितियों में अगर हम बात करें यहां सूरिय की बात करते हैं सूरिय 16 अगस तक करक रासी में गोचर करेंगे इसके बाद इनका गोचर सिंग रासी में होगा भुद का गोचर अगर देखेंगे तो 5 अगस से 29 अगस तक ही सिंग से करक रासी में वक्री रहेंगे शुकर सिंग रासी में रहेंगे और 25 अगस्त से कन्या रासी में इनका गोचर होगा मंगल वर्षब रासी में रहेंगे 26 अगस्त से मिथुन रासी में इनका प्रवेश हो जाएगा इसके लवा गुरू वर्षब रासी में गोचर करते वे दि देख लेते हैं इसका जो प्रभाव है और जो परिणाम है आपको क्या कुछ मिलने वाला है या तो सबसे पहले यहां हम बात करते हैं लगनेश के बारे में लगनेश आपके सनी हैं और सनी आपकी कुंडली में बारवे घर के भी स्वामी बनते हैं ऐसी कंडिशन में अब इस म जादा मूह नहीं कर पा रही थी या आप बहुत जदा अकिलापन फिल करने लग गए थी तो यह स्थिति में अब आपके लिए बहुत ही अच्छे चांसिस हैं अभी क्योंकि सनी वक्री हो चुके हैं और वक्री सनी मैंने आपको काफी बार बोला कि उतना आधिक डिले नहीं क वास्ते पगार है इन सब में कुछ बदलाव जरूर देखने को मिलेंगें इसके लवा आपके यस्तिति के हिसाब से या आपके किरियर चांसि जहां पर भी अब लंबे समय तक आपके लाइफ जहां पर सटक थी अब आपको यह देखने को मिलेगा कि अब आपकी लाइफ जो है मूह करने वाली है तो एक बढ़िया मुका है फिलाल अपने लिए कुछ अच्छा प्लान करने के लिए और कुछ बहतरीन आगे फ्यूचर के लिए भी प्लान करने के लिए इसके साथ ही देखे सनी बारवे घर के श्वामी बारवे घर के श्वामी होने की वेसे इस समय आप अगर अध्यात्म में रुची रखते हैं आपका कोई ऐसा बिजनस है या कोई ऐसा काम है जिसमें आपका फोरें का कोई कनेक्शन है या फिर सनी यहां इसती थे तो आपका व अब सनी का द्रश्टी है ये third house पर ये अपने niche की रासी है नहीं मेस रासी है यहाँ पर तो अपने niche के घर को देख रहे हैं ऐसी condition में यहाँ पर भी ये अच्छा प्रभाव देंगे और आप अच्छे से मेहनत कर सकेंगे और किसी भी काम के लिए आपको बहुत ज्यादा सारे के सारे issues अब दूर होंगे और अब आपका relationship काफी तेज़ से आगे बढ़ेगा इसके लावा कारिये च्छेतर की बात हमने यहां कर रही ली कि कारिये च्छेतर में अब आपके लिए कुछ नया करना कुछ innovative करना कुछ नए decision लेना कुछ बदलाव करना यह बहुत ज्या गोचर आपके fourth house में है फिलाल और fourth house में जो गुरू है मंगल के साथ यूति करके रहने वाले हैं तो गुरू और मंगल का यूति हो रहा है यह बहुत ही अच्छा यूति होगा आपके लिए बहुत ही favorable यूति होगा अब इस यूति में अगर हम देखेंगे तो दोनों ही आपके चार्ट में उन भावों से समंदित कुछ कारिये यूजना बनाने के लिए और उस यूजना पर काम करने के लिए बहुत ही बहुत ही बहुतरी निस्ति रहने वाली है तो ऐसे में यहाँ पर आप गुरू क्योंकि आपको धन समंदी आसिरवात तो दे ही रहे हैं आप अगर एजुकेशनल जैसे आपका कैरियर स्टार्ट हुआ ही है तो एजुकेशनल कैरियर बहुत अच्छा रहेगा परिवार का पूरा साथ रहेगा लेकिन ये मन्थ आपके कैरियर के लिए काफी ज़्यादा इंपोर्टेंट है क्योंकि देखिए दोनों की दोनों जो ग्र आठनाँ करके देखनार कूछ नपउंचकी निविक्कारफ करहा है या आपके लिए कुछ नए आगर कर सकते हो करियर में अपना जोब वगरे चेंज करने के लिए या कुछ ऐसा कर सकते हो तो आप जरूर उसके लिए ट्राइए करें अब गुरु जो है वह गुरु ग्यान के कारख है ज्यान के और भागये के कारख होनी के विज़ से इस समय आपके कारी चेतर के लिए बेहत अच्छे स्थिति रहेगी और देखा जाए तो गुरु का जो एसपक्ट है अगर एसपक्ट के इसाब से अगर हम बात करेंगे तो यह आपके आठवे भाव को भी एसपक्ट कर रहे हैं आठवे बाव को जब इस प्रकार से गुरु एसपक्ट रहती है ऐसे कारियों में बहुत अधिक सफलता मिल सकती है साथ साथ में जो भी लोग रिसर्च के फिल्ड से जुड़े हैं कोई साइन्टिस्ट हैं कोई और इस प्रकार के अगर काम से जुड़े है उन लोगों को भी बहुत सफलता मिल सकती है काम में इसके लावा आपको पढ़ाई में यानि आपको study करने में बहुत ज़्यादा मदद मिलेगी इस इस्तिती के विज़ से अब क्यूंकि गुरु आपके दूसरे भाव और ग्यारवे भाव के स्वामी है ऐसे में कोई भी प्रकार से property से समंदित डेल करना अपना घर बगरे के लिए कोई अच्छा प बारवे भाव में जहां पर गुरु अपने नीच के घर पर दस्टी डाल रहे हैं और ऐसी कंडिशन में क्यूंकि सनी जब वकरी हो चुके हैं तो अब आपको विदेश से भी पूरा-पूरा मदद मिलेगी आपको हो सकता है परिवार में कुछ लोगों के स्वास्ते को लेक पूची रहेगी और आपको खुद पर ज्यादा से ज्यादा फोकस करके चलना थी इसके साथ साथ आपके लिए पारिवारिक जिम्मेदारियां और आपका कैरियर यह दो जो एस्पेक्ट हैं लाइब के बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट होने वाले हैं तो अब आगे मंगल तीसरे घर के स्वामी और दस्वे घर के स्वामी ऐसे में अब मंगल आपके कैरियर और आपके एफर्ट को एक साथ जोड़ते हैं और जब भी वह गुरू के साथ यूटी करेंगे तो ग्यान के माद्यम से आपका एफर्ट सामने आएगा अपने विवेक अपनी है अपने काम को दे देते हैं या कभी-कभी अपने घर परिवार के लोगों को ज्यादा टाइम दे देते हैं तो उधर ध्यान नहीं रहता अपने कारिये चत्र पर बट अब आपको यहां पर प्रियापत रूप से यह बैलेंस बनाने में जरूर मदद मिलेगी क्योंकि तीस तो इसको लेकर थोड़ा आपको अवेर रहने की जरत है फिर अगर हम देखेंगे मंगल का दृष्टी तो मंगल का दृष्टी है आपके साथवे भावे जहां पर अपने जिवन साथी से भी कुछ एक्सपकेशन आपकी ज्यादा ही बढ़ जाएंगे इस मंत में तो यहां पर भी आपको थोड़ा से धरिये फिर भी रखना पड़ेगा मंगल का फिर एक्सपक्त आपके दसवे और आपके ग्यारवे बावे ऐसी कंडिशन में धन की वर्दी और आपके मानसमान या परतिष्ठा की वर्दी होने के चांसिज है कैरियर में कुछ ना कुछ ना कुछ होने के चांसिज हैं या कुछ ना कुछ बड़ा होने के चांसिज हैं जो आप अभी तक सोचते आ रहे थे या अभी तक एक्सपक्ट करके आ रहे थे इसके अलवा जब से सनी कुम्रासी में आए हैं उसके बाद से लेके अब सनी के वकरी होने तक की इस्तितियों में जितना भी आपने हार्ड वर्क करा है, जितना भी आपने आपको प्रिपेर करा है, अपने काम के लिए, अपने जोग के लिए, या किसी भी अपने अन्य काम के लिए, उसमें अब आपको सफलता जरूर मिलने वाली, और वो एफर्ट अब आपके बहुत ज़्यदा काम आने वाले है, तो यहाँ पर हम यह बोल सकते हैं कि यह जो इस्तिती है यह आपको काफी ज़्यदा फेवर कर रही है फिलाल और आपको ज्यादा तर अपने कैरियर पर mostly फोकस करना जी है इसके साथ आपके मन में थोड़ी उगरता रहेगी आपके विचारों में थोड़ा सा उबाल रहेगा वाणी में थोड़ी सी उगरता रहेगी इन सब को लेकर थोड़ा सावधानी जरूर रखें उसके बाद हम देखते हैं यहाँ शुकर को शुकर का गोचर अगर हम लेकिन लगबग मन्त के एंड में यह सब होने वाला है तो इसका कोई खास एफेक्ट यहां मिथुन रासे में आने के बाद इतना जल्दी आपको देखने को नहीं मिलेगा शुकर की अब जहां तक बात है शुकर चोथे घर के शौमी और नौवे घर के शौमी बनते हैं शुक बिजनेस को लेकर यह काफे ज़्यदा इंपेक्ट करेगी आप लोगों को इसके साथ यहां बुद्ध भी है तो बुद्ध का जो इस्तिति है बुद्ध हलंकी वक्री इस्तिति में जरूर है बट यहां पर हम यह बाल सकते हैं कि आपका कोई अगर क्रियेटिव वरक है जैस सब मामलों में अब आप कुछ नया लेकर आ सकते हो कोई ना कोई इनौविटिव आइडिया लेकर आ सकते हो यह आपको बेहत सपोर्ट करेगा शुकर के यहां होने के विज़से कुछ एक्स्ट्रा रिलेसिंसिप बनना या जिनका मैरीज नी वहां उनका मैरीज होने का भी प्रयाप चांसेज बनेंगे इसके साथ जो आपका जिवन साती है वो आपको डॉमेस्टिक मामलों में बहुत ज़्यादा सपोर्ट कर पाएगा और आपके जिवन साती के साथ कोई आप इस मन्त में लंबा ट्यूर कर सकते हैं कहीं ना कहीं घूमने फिरने के लिए आप 25 अगस्ट से आपको एफेक्ट करेगा तो यहां पर आपको थोड़ा सावधानी बरतना है 25 अगस्ट के बाद लेकिन 25 अगस्ट तक इस्तितियां बहुत ज़्यादा आपके फेवर में रहने वाले और इस समय अपने जिवन साती और फैमिली के साथ भी आप ज्यादा से ज् प्रकरी हो रहे हैं तो ऐसी कंडिशन में थोड़ा सा मनमुटा अपने जिवन साती से होने की चांसेज रहेंगे या थोड़ा अंडरस्टेंडिंग में कभी कुछ कम्या तेहने के चांसेज रहेंगे इसके इलावा इस समय कोई भी बिजनस को लेकर अगर डिशिजन लेना चाहते हो तो आपके सामने बहुत सारे options available हो सकते हैं और उन में से आपके लिए perfect option कौन सा होगा perfect कौन सी planning होगी आपके लिए ये थोड़ा सा difficult हो सकता है आप लोगों के लिए तो यहाँ पर जिवन साती की सलाह या जिवन साती की सहमती लेना भी आपके लिए बहुत ज़्य बहुत ही ज्यादा important होने वाला है बुद्ध का दृष्टी आपके लगन पर भी रहेगा जहां पर बुद्ध कुछ हद तक आपको किसी भी ऐसे विसे में जहां पर आपको बहुत ज्यादा संगर्स करना पड़ रहा है बहुत ज्यादा आपको effort लगाना पड़ रहा है बुद्ध के गोचर के बाद अब हम देख लेते हैं चंद्रमा के गोचर को तो चंद्रमा जो है यहाँ पर देखिए सिक्स हाउस के सवामी है और इस मन्त के स्टार्टिंग में क्योंकि आपके पांच भी भाव में देखने को मिलेंगे जहां पर संतान की साथ बहुत लगा आने के चांसे रहेंगे यहाँ पर यह उतार चड़ाव लगबग पॉजिटिव होने के संकेत हैं इसके साथ थोड़ा सा आप ज्यादा इमोशनल होंगे ज्यादा क्रियेटिव होंगे और थोड़े से इनोवेटिव आइडियाज वाले होंगे स्टार्टिंग में उसके बा बगबग आपको तीन या चार तारिक के आस्वास अपने कैरियर को लेकर कोई मेजर डिशिजन लेना अपने स्थान परिवर्तन को लेकर कोई मेजर डिशिजन लेना या कोई बी ऐसी बादा आ रही है कोई ऐसी समस्या आ रही है आपको आपके वरक प्लेस पर जहां पर आपका मानसिक तनाव बढ़ना या मन में कभी-कभी कुछ गबराट होने के चांसे बनेंगे इसके बाद हम सूरिय की इस्तिती को देखेंगें सूरिय जो कि आपके साथवे भाव के स्वामी बनते हैं सूरिय के गोचर को अगर हम लोग देखेंगें उनको आप जल्दी-जल्दी निप्टा सकेंगे और आगे बढ़ सकेंगे इसके इलावा आप कोई भी ऐसा कम्पिटिशन फेस करने जा रहे हैं कहीं पर आपको बहुत ज़्यदा ऐसा कोई कम्पिटिटी एक्जाम देना है या आपके ओपर कोई लीगल मेटर चल रहा है कोई ऐसी इस्तिटी चल रहे है जहां पर आपका किसी के साथ कोई लडाई जगड़ा हो गया कोई विवाद हो गया कोई कहा सुनी होगी इन मामलों में सूरिय आपको बहुत सपोर्ट करने वाले है तो ऐसे में आपकी डेली लाइप बहतर होगी इस मन्त में और आपका कैरियर भी काफी बहतर होगा तो मैनली जो फोकस है आपका वो मनी अर्णिंग पे और आपके कैरियर पे होना चाहिए और जोब में किस प्रकार से आप कुछ नया कर सकते हैं अपने कारिय चेतर में कुछ न कुछ क्या आप इनोवेशन ला सकते हैं और अपने काम से आप लोगों को कैसे प्रभावित कर सकते हैं तो यहाँ पर यह इस्तिति हमें देखने को मिल रहे है फिर यहाँ पर सूरिय अपनी रासी बदलेंगे और आपके साथवे भाव में इस्तिति होंगे साथवे भाव में इनकी यह इस्तिति 16 अगस्त के बाद आपको देखने को मिलेगी ये इस्तिति में सामाजिक परतिस्था और मान समान बढ़ने के बहुत अधिक चांसिज हैं लेकिन इस समय अब आपका जिवन साती आपके ओपर धीरे-धीरे हावी होने लगेगा और क्योंकि सामने सनी है और इस वज़े से आपके और उनके वीज में थोड़ा बहुत होने के चांसिज हैं इसके अलावा यह हो सकता है पहले से अगर आपको पार्टनर्सिप में तो कुछ पार्टनर्सिप में भी आपको इश्यू जा सकते हैं बट इंडिविजुली अगर देखा जाए तो यह इस्तिति आपको बहुत ही ज्यादा फेवर करने वाली है आपके है तो अब हम देख लेते कौन-कौन से अच्छे दिन और कौन-कौन से खराब दिन आप लोगों के लिए आने वाले इस मंत में जिनका आपको देखना है प्लान करना है अपने लिए तो सबसे पहले हम अच्छे दिनों की बात करते हैं अच्छे दिनों में अगर देखा जा उस काम को आप इन दिनों में ट्राई जरूर करिएगा इसके बाद हम देख लेते हैं कौन-कौन से खराब दिने जहां पर आपको कुछ दिक्कतें भी आ सकती हैं खराब दिरों में जहां तक बात है चंद्रमा का गोचर जब करकरासी में होगा तीन और चार को ये इस्तिति आपके लिए तनाव भरी रह सकती है आपको किसी की साथ कोई जगड़ा कोई मनमुटा होने की चांसिस बनेंगे और आपके उपर आपको मानसिक तनाव या चिंता बहुत ज़्यादा देखने को मिल सकती है चंदरमा का गोचर जब आपके आठवे भाव में होगा तो ऐसी कंडिशन में आठ और नो को ये इस्तिति आपको कुछ अचानक बड़े बदलाव दे सकती है लाइप में कुछ हद तक कॉन्फिडेंस में बहुत ज़्यादा कमी होना और आपके आर्थिक मामलों में कुछ ना कुछ बड़े बदलाव होने की चांसे दिरुए तो थोड़ी सावधानी बढ़ते हैं और इन दो दिनों को कोई भी डिसिजन लेने के लिए अवोईड आपको करना होगा तो कुल मिलाकर अभी हम डिस्कुसन कर चुके फिलाल आपको वीडियो देखने के लिए धन्यवाद